लेटस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले बारिश का दोर जारी रहा खानपूर की रूपली नदी उफान पर है बार के हालात इत बन गए है मौसम मिभाग ने आने वाले 24 घंटे में पूरवी राजिस्थान में भारी बारिश की चेतावनी दी है वहीं प्रदेश के अन्य हिस्सों में बारिश की संभावना जदाई गई है जैपूर में छित्राई बारिश का दोर जारी है शहर में कहीं तेज तो कहीं तेज बारिश हुई शहर के कलेक्टरेट पर सुबै आठ वजे तक 24 मिमी बारिश दर्ज की गई जबकि सांग गानेर एरपोर्ट पर सुबै आठ दशमलव तीन शुन्य से शाम पांच दशमलव तीन शुन्य बजे तक महज शुन्य दशमलव छे मिमी बारिश हुई हुई चबड़ा में आठ इंच बारिश हाड़ोती में बुद्वार राथ हाड़ोती के कई गाउं कस्बों में अच्छी बारिश हुई गुरुवार को भी कई इलाकों में तेज श्तू कही मध्यम दर्जे की बारिश हुई यह दोर शाम तक जारी रहा सबसे ज्यादा चबड़ा में आठ इंच एक सौप च्यानमें इमएम बारिश दर्ज की गई यहां सुबह दस से दोपहर दो बजे तक जोरदार बारिश हुई इससे नदी नालों में उपान आ गया इसके बाद बूंदा बांदी का दोर जारी रहा इसके अलावा बारा के किशन गंज, भाउनवर गड़, नाहर गड़, सार्थल, कवाए, जलवाड़ा में भी बारिश हुई चीपा बढ़ बोर्ड में नबबे, अठ रो में असी एमएम बारिश हुई कोटा जीले के सांगोद, कनवास, रामगान जमंडी में सुबह से रिमजिम होती रही इटावा में दोपेहर में 20 मिनट तेज बारिश हुई मंडाना, चेचट में रिमजिम, मोईकला में 4 घंटे तक बारिश हुई रूपली नदी उफान पर जाला वार जीले में सुबह से ही बारिश का दौर जारी रहा खानपूर की रूपली नदी उफान पर है बार के हाला अतित बन गए हैं प्रशासन ने पटने की तैयारी में जुटा है नदी में उफान से सूमर सहित आसपास के चेत्रों कसम पर कट गया है बकानी, रायपूर, खानपूर, रटलाई, जाल रापाटन, चौ महला में बारिश हुई नीच चले इलाकों में पानी भरा सीकर वजो जुनू जिले में दूसरे दिन भी बरसात का दोर जारी रहा जुनू में शाम को करीब एक घंटे के दोरान 56 मिली मीटर बरसात रिकॉर्ट की गई सीकर में शाम 6 बजे के करीब आरिश का दोर शुरू हुआ, जो घंटे भर तक चला मलसी सर में भी शाम को 25 मिली मीटर हुई जबकि खेतरी में 8 और उद्यपुरवाटी में 18 मिली मीटर बरसात सुबै 8 बजे तक रिकॉर्ट की गई सीकर में बीते 24 घंटे में अब तक 174 मिली में बरसात हो चुकी है दिन भर उमस के बाद रात को फिर बारिश जैपुर में दिन भर की उमसभरी गर्मी के बाद रात को शहर में फिर तेज बारिश हुई दिन भर बादलवाई का जोर रहने के बाद रात को करीब आधा घंटे तक तेज बारिश हुई शहर के जेल इन मार्ग, टोंक रोड, चार दीवारी सहित भलगभग सभी जगों पर बारिश ने लोगों को उतर कर दिया खुली दावों की पाले शहर के कई इलाको में आज तड़के हुई बारिश ने नगर निगम के दावों की पॉल खोल दी मेहज, कुछ देर की बारिश से ही शहर में जगह जगह पानी भर गया और लोगों को घरों से बाहर निकलने में भी परिशानी का सामना करना पढ़ा बरसाती पानी कॉलोनी में गुस गया, जिससे लोगों के घरों के चारों और पानी भर गया। इसी तरहे विद्याधर नगर इलाके में भी बरसाती नालों की सफाई नहीं होने के कारण पानी सड़क पर भर गया और कई वाहन जल्मगन हो गये। इस धोरान स्थानिय पाशद दिनेश कावट और उनके सहयोगियों ने कई वाहन चालकों के वाहनों को धक्का दे कर पानी से बाहर निकाला।